नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका यूटूब चैनल अपरेंटिसिप इंडिया अड़ा में देश्तों रेलवे आर आर भी टेक्नीशन की नई वर्थी की रिकार्डिंग बड़ी अपडेट आ चुके दोस्तों दोस्तों फानली रेल मंतराले की तरफ से नोटिस आउट हो चैनलीành यहां पर जारी है इससा के के बारहे में पूरा डींडियेल में दिसक्स करेंगे और यह भी जानेंगे कि जो DCN रेलवेकेट मिल था करेंगे जानूर। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इससे पहले अगर आप अभी तक यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नेकिए तो सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो देख लो तो वीडियो को लाइप और सेर कीजिएगा दोस्तों फाइनली इसके लिए मैं आपको आरार्वी की वेव स साइट है जैसे आप नीचे आएंगे तो आपको यहां पर नोटिस पब्लिस किया गया है यहां पर देखेंगे तो आपको यह लेटेस्ट अप्डेट आल सेंटलाइज इंप्लाइमेंट या अधर नोटिस करके आप संदिया है यहां पर ही नोटिस पब्लिस किया गया है य 31-24 के डेट में यहां पर पब्लिस किया गया है requirement for the technician tentative timeline under cn no 1 0 2 आपलिक 2024 करके यहां पर दिया गया है 01 आपलिक जो 1 करके टेक्टिशन एलपी के लिए निकाली गयी थे आप 2 करके यहां पर technician के लिए करके यहां पर notice publish किया गया है जो short notice कि इसके बाद यहां पर click करेंगे तो यह नोटिस download हो जाएगा इस पर जैसे click करेंगे तो यहां पर मैंने click करके यह notice download कर लिया है यह detail notification आपके रेखने को मिल जाएगा जो यहां पर यह notice है यहां पर publish यह रही आपकी निव नोटीस जो सी नूमबर 02 अबलिक 2024 करके यहां पर निकाला गया है यहां पर देखें कि गौवर्मेंट आफ इंडिया मिनिस्टी आफ रेलवे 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 रेकोर्मेंट बोर्ड की तरफ से पब्लिस किया गया है यहां पर पूरा टोटल मिंसें किय यहां पर पूरा टाइम लाइन पब्लिस किया गया यहां नहीं कह सकते हैं यहां पर आपको मिंसन है कब आपका ग्याम होगा और कि अप junkied Whoo के लिए बुलाय जाए कि कब आपको स्वट लिस्ट किया जाएगा पहला पाड प्रेनल आए यहां पर किया गयाए नीचे देखयेके तो आपको यहां पर पब्लिस किया गाया पहले नमबर पर अऊधने second ऑंपलाइमन्च ओंटीस नियो परवरी दोज़ार चौबिस यानि अगले माँ इस महीने में ही आपको नोटिस पब्लिस हो जाएगा जो सीयर नमबर करके यहां पर आएगा जो पूरा डिटेल नोटिस रहेगी वह पब्लिस कर दिया जाएगे यह चीज़े यहां पर पहले से मेंचन कर दिया गया है कि आप लोग यहां पर देखेंगे दूसरे नमर में में इसका रखा जाएगा जो यहां पर बदाएगे तीसरे पर आपको में संक्राइब आप लोग को यहां पर बताया गया कि आप लोग का अक्टूपर से इस्टार्ट डिसमबर दोजार चौपिस तक होने वाली है यानि अक्टूपर से स्टार्ट होगा समाप्ति की एक्जाम का इसका लास्ट स्टेज और समाप्ति के चरण में रहेगी वो यहां यहां पर बताया कि इस संबर तक समाप्ति हो जाएगी उसके बाद यहां पर फोर नबर में इंशन किया गया है आप देखें कि यहां पर इन्हों ने बताया कि आप लोग का सौट लिष्टेट फॉर्ट डाकॉमेंट वेरिफिकेशन विल बीदार रिलीज इन्दा फरवरी के बाद नीचे यहां पर इन्हों ने मिंसर किया गया नोट में दा सेंट्रलाइच इंप्लाइमेंट नोटिस फार्दा नेक्स्ट सरकल रिकॉर्मेंट टू दा पोस्ट टेक्निशनी प्रवेजिनली पैनल फॉर इसू अप्रेल दोजार पचीस यानि आपकी नेस्ट पैनल कि यह पूरा सौट नोटिस एक तिस एक दोजार चौविस करदत में पब्लिस किया कि रेलवे रिकॉर्मेंट बोर्ड चेयर परसन के द्वारा यह बेजा गया है तो यह पूरी सेडूल यहां से इनकी टाइम लाइन टेक्निशन की आ चुकी है यहां पर नोजार आप लोग है हमेंट सांवल चौभ लाइन हर करें हैंज यहां पर किलिकेंट करकेंгр कर सकते हमेहां से मैंने जांड लोड का लिया को यह रहा आपका डेटेल रिक जब the technician एक साथ तो यहां पर रही है आपको वारे में नीचे मेंसर किया गया जो आप को यहां पर देख सकते हैं मेडिकल स्टेंडर्ड के बारे में पूरा डिटेल यहां पर पब्लिश किया गया था आप यहां पर देखेंगा तो आई टिया और फ्रेंटिस वालों के लिए एज रिलेक्सेशन भी अलग से दिया जाता है वह इस कटकरी में आते हैं जैसे आपको अगर जिस पोस्ट के अगर दूसरा एज रिलेक्सेशन जिस पोस्ट के लिए आपने कोर्स कंप्लिटेड एक्ट अपरेंटिस है उसमें अगर आपने पचीस साल के पहले आपने अपरेंटिस से पूरा किया है तो आपको जनरल के लिए 35 और इसे नान के लिए 38 के लिए 40 रखा जाता है तो इस इ आप लोग देख लिजेगा चैनल पर है और अभी इसके लिए जब वो इसमें भी आएगा नोटिस तो इसका भी 3-year एज रिलेक्सेशन मिलने वाला है तो आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहां पर क्वालिपिकेशन के बारे में भी आपको मेंसन किया गया है कौन कौन से कंडिडेट इसमें कौन कौन से ट्रेट वाले हैं तो आप लोग यहां पर देख लिएगा आपके यहां पर पब्लिस किया गया नोटिस पूरा डिटेल में यहां पर दिया गया है तो यहां पर देखेंगे तो यह आपका नोटिस है जो यहां पर पोस्ट वाइच प पोश्ट शुरू हो जाती है तो आप लोग technician के लिए बता दो यहां पर बता गए matriculation pass हो या SSCL या यानि आप high school pass हो प्लस आपके पास IT होना चाहिए या NCVT तो SCVT से तो फार्म अपलाई कर सकते हैं और इसमें देख लिए यहां पर mention क्या है आप लोग के पास matriculation pass हो या SSCLC pass हो यानि 10 पास हो प्लस आपके पास course completed act apprentice हो तो भी आप फार्म अपलाई कर सकते हैं यानि आप 10 प्लस आपके पास IT है NCVT अत्वा SCVT से तो भी अपलाई कर सकते हैं इसके बाद आप अगर दस पास हैं प्लस आपके पास NAC यानि जो CCA वाला certificate होता है course completed act apprentice जिसे बोलते है अगर आप यह वाला certificate लिए हैं कहीं से भी किये हो चाहे railway हो चाहे दूसरे जहां से हो किसी भी establishment से तो भी आप हम apply कर सकते हैं और इसमें आपको trade wise होता है तो आपको trade wise यहाँ पर जैसे vendor के लिए निकाली गए blacksmith के लिए निकाली गए तो आपको यहाँ पर अलग अलग trade के लिए अलग अलग होता है इसके बाद ऐसे सभी यहाँ पर देखेंगे तो बहुत सारा पोस्ट निकाला गया है book binder के लिए है book binder के लिए book binder में आपकी होनी चाहिए bridge के लिए निकाली गए तो आपको fitter होना चाहिए structure fitter या builder में होना चाहिए और कारपेंटर के लिए निकाली गया ऐसे लगबख डेट्स और ट्रेड में vacancy निकालती है तो आप लोग अपने ट्रेड वाइस देख लिए और इसमें भारवी पास वाले भी apply कर सकते हैं जो भारवी पास होते हैं और उसमें subject होना चाहिए physics आपका होना चाहिए प्लस आपक को दिखाऊंगा तो नीचे आप देख लिए गा यहां पर दिया भी गया है सिंगनल और टेली कम्मिलूकेशन के लिए और यहां पर देख सकते हैं 10 प्लस टू विद्पीजिक्स आं मैच सब्जेक्ट है तो आप अपलाई कर सकते हैं टेकनीशियन क्रेट थार्ड सिंगनल क टेकनिशियन ग्रेट थर्ड टेली कम्नुकेशन के लिए यहां पर देखेंगे तो यहां पर बताया गया 10 प्लस 2 होना चाहिए प्लस फीजिक्स मैथ आपके पास सब्जेक्ट हो और यहां पर इस सिंगनल वाले में यही क्वालिफिक्शन रखा गया फिर अगर आपको कोई डाउट है तो बेज चेक कमिटबाक्स में इसे किजिएगा टोटली आपके हैल रिप्लाई की जाएगी और यहां पर जो कोई से बात करते हूं उनको क्या यहां पर एज जो 20 परसेंट का कोटा होता वो उनको मिलेगा या नहीं मिलेगा सिट रिजर होगी यह तो अभी इसका कोई ओफिसल नोटिस नहीं है क्योंकि लेवल वन में आप लोग को मिलता है और यह आपकी भरती जो होती ही लेवल टू की हो इस में पोस्ट पर दिया जाता है क्योंकि इसमें जो आप लोग दोंकि नोटिस ने हैगा कि इस जाएगा इसमें एज का रिचेवरेशन तो कंफर्म है क्योंकि यह 2018 की नोटिस में भी यह चीज़े में आप लोग को मिलेगी और सभी कंडियेट को जो त्री यह आप लोग जानते होंगे एक लेगर को किसी भी प्रकार की डाउट ह है तो पहस्ति किजाएगा टोटली आपकी अंडिस में कर दिया है ह। आप वहां से पिंक कर दिया है, वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं, और फिर भी कोई भी डाउट है, तो आप लोग comment box में mention कीजिएगा, धन्यवाद, keep and touch.